उदेपुर में हुई कनहया लाल की हत्या का मामला तूल पकड़ता जा रहा है कनहया लाल की हत्या ने पूरे देश को हिला कर रख दिया है अब तो विदेशों में भी इस हत्या कांड की चर्चा हो रही है ग्रीम अंत्राले ने बड़ा कदम उठाते हुए इस पूरे हत्याकांड की जाच NIA को सौब दी है ग्रीम अंत्राले ने कहा है कि इस हत्याकांड में किसी भी संगठन और अंतर राश्ट्रिय लिंक की गहन जाच की जाएगी अब कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इस हत्याकांड के पीछे पाकिस्तान का हाथ हो सकता है इस हत्याकांड के तार पाकिस्तान से जुड़ रहे हैं कनहया लाल की हत्या करने वाले मोहमद रियाज और गौस मोहमद पाकिस्तान के कट्तर संगठन दावत इसलामी से जुड़े हुए थे रिपोर्ट्स में ये भी दावा किया जा रहा है कि गौस मोहमद ने 45 दिन तक पाकिस्तान में ट्रेनिंग भी ली थी गौस मोहम्मद भारत में पाकिस्तान का स्लिपर सेल बनकर काम कर रहा था जानकारी देदें की दावत इसलामी नाम के संगठन का संचालन पाकिस्तान के कराची से होता है और दुनिया के कई डेशों में इसका नेटवर्क फैला हुआ है ये संगठन इसलाम की शिक्षा के नाम पर लोगों को कटर बनाता है और दुनिया भर में शरिया कानून लगू करने की वकालत भी करता है पाकिस्तान में बड़ी संख्या में इसके समर्थक है और इसलामिक देशों में इशनिंदा कानून लागू करने के लिए ये काम करता है बहराल आपको बता दे कि इन दोनों आरोपियों ने प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को भी जान से मारने की धमकी दी थी सोशल मीडिया पर इन दोनों का वीडियो वाइरल हो रहा है दोनों ही आरोपियों को गिरफ़तार कर लिया है सूत्रों ने बताया है कि इन दोनों ने ही कभूल कर लिया है कि ये दावते इसलामी से जुड़े हुए है अब ग्रही मंत्राले ने सकती दिखाते हुए कड़ी कारवाई के आदेश दे दिये है